So welcome you all on advanced engineering classes powered by AEC Plus. So this is the lecture on soil. आपके Principal Grade 2 के लिए जो लेक्चर सीरीज है Soil की, उसमें मैं आप लोगों के सामने ये Soil का basic introduction and types of soil लेके आ रहा हूँ। ठीक है, सो आगे बढ़ने से पहले ये कुछ पॉइंट्स हैं जो कि आप लोगों को याद रखने हैं कि हमारा जो बैच है ये लक्ष्य बैच के नाम से है। लक्ष्य बैच स्टार्ट हो चुका है आप लोगों के लिए Principal Grade 2 एग्जामिनेशन के लिए। अगर आप चाहें तो इसको ज्वाइन कर सकते हैं, अपने दोस्तों से शेयर कर सकते हैं। इस बैच में आपको मिलेगा क्या? इस बैच में आपको मिलेगा ये कि आपके लिए कंप्लीट जो आपका कोर्स है उसके बारे में आपको फुल डिटेल नॉलेज जो है वो डिलीवर किया जाएगा बाय एक्सपर्ट हमारी फैकल्टीज के द्वारा। अच्छा, इसमें आपको पूरी के पूरी जो general engineering है, आपका जो भी सिलेबस है उसके हिसाब से 100% कवरेज मिलेगा। प्लस यहाँ पे आपको skill development and vocational training के भी अलग से सेशंस हैं। प्लस आपके लिए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड एमपीजीके, इसका कंप्लीट जो, जो भी आपके सिलेबस में मेंशन है वो सारा का सारा इस बैच में आपको मिल जाएगा। तो एक सिंगल बैच में आपका पूरा का पूरा जो सिलेबस है वो कंप्लीट और अच्छे तरीके से किया जाएगा। तो आप लोग चाहें तो इसको ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप लोग चाहो तो हमारी ये AEC Plus app के लिए भी डाउनलोड करके इसके थ्रू भी आप इस बैच को जो है वो एनरोल कर सकते हो। ठीक है, अब आगे बढ़ेंगे तो ये कुछ मेरे बारे में है, ये मेरी कुछ प्रोफाइल है। Now moving to the directly, अब अपन आगे बढ़ेंगे अपनी soil mechanics के अंदर कि बेसिकली ये Soil क्या है। तो मैंने लास्ट में आपको, लास्ट जो अपना इंट्रो वीडियो है उसमें मैंने आपको बताया भी था कि, कि Soil के अंदर या Civil Engineering के अंदर एक छोटा सा टॉपिक मेंशन है आपका safe bearing capacity. Now safe bearing capacity समझना एक प्रकार से आपका एप्लीकेशन वाला पोर्शन है Soil के अंदर। तो उसको समझने के लिए हमको ये कुछ बेसिक soil mechanics समझना पड़ेगा कि भाई Soil क्या होती है, कैसे बनती है। तो ये सारी चीजें हमको इसमें पढ़नी पड़ेगी, राइट। नाउ अब सबसे पहला पॉइंट तो ये कि भाई Soil होती क्या है। Soil मतलब आपकी मिट्टी। अगर हिंदी में मैं इसको बोलूं कि भाई Soil है क्या, तो आप इसको बोल सकते हो कि this is the मिट्टी, कि Soil एक प्रकार की आपकी मिट्टी होती है। नाउ पॉइंट ये है कि Soil ये बनती कैसे है या क्यों हम इसके बारे में पढ़ रहे हैं। तो पहले मैं आपको एक छोटी सी आउटलाइन बता दे रहा हूं कि Soil को हम इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि अगर हमें मिट्टी पता है कि मिट्टी कैसी है, काली है, पीली है, नीली है, भूरी है, पथरीली है, अगर मुझे मिट्टी पता है तो मुझे उस मिट्टी की प्रॉपर्टी पता होगी। प्रॉपर्टी मतलब कि उसकी कितनी क्षमता है किसी लोड को लेने की, उसमें कितनी स्ट्रेंथ है अगर आप उसके ऊपर खड़े हो जाओगे। तो पहले तो हमें Soil पता होनी चाहिए। दूसरा चीज फिर उसकी हमें क्या पता होनी चाहिए, कुछ फिजिकल प्रॉपर्टीज पता होनी चाहिए। एक बार जब Soil और उसकी फिजिकल प्रॉपर्टी पता होगी तब हम उसके ऊपर किसी घर को बना सकते हैं। तो ये हमारा पूरा का पूरा आउटलाइन है। ना पॉइंट ये है कि अब ये Soil आती कहां से, ये बनती कैसे, राइट। तो Soil बेसिकली आपकी जो है वो अलग-अलग प्रोसेस से बनती है। अब क्या प्रोसेस है ये अभी सेपरेटली अपन बात करेंगे। बाकी अगर आपको एक बेसिक पॉइंट में बताऊं कि भाई Soil बेसिकली की सॉइल बनेगी कैसे, या मतलब सॉइल आएगी तो क्यों आएगी, इसके बारे में अगर अपन देखें तो आप सिंपल सा चीज, एक चीज याद रखो कि मान लो अगर आपके पास कोई बहुत बड़ा चट्टान है या एक बहुत बड़ा रॉक है, अब उस रॉक के ऊपर विंड भी आ रही है, मतलब हवा भी लग रही है, उसके ऊपर आपका पानी भी गिर रहा है, उसके ऊपर हम और आप जैसे लोग उसके ऊपर चढ़ भी रहे हैं, तो कभी ना कभी तो उस मटेरियल का क्या होगा, इरोजन होगा। भाई विंड हो सकता है, आपका पानी हो सकता है, एनिमल्स हो सकते हैं, ह्यूमन बीइंग हो सकते हैं। तो during the erosion, during the erosion जो छोटे-छोटे पार्टिकल्स टूट टूट के गिर गए, छोटे-छोटे पार्टिकल टूट टूट के गिर गए, इसको हम बोलेंगे सॉइल। नहीं आई अभी बात समझ में? हम इसको ऐसे बोल सकते हैं कि भाई एक पत्थर है, पत्थर को पानी में डालोगे पत्थर पानी नहीं लेगा। क्यों नहीं लेगा? क्योंकि उसके अंदर खाली स्पेस नहीं है। अब आप उसी पत्थर को अच्छे से तोड़ दो, तोड़ने का तरीका आपके पास मैकेनिकल भी है और आपके पास मैनुअल भी है। या तो आप हाथ से तोड़ो उसको, या आप किसी वेदरिंग एजेंसी के थ्रू तोड़वाओ। अब जब वो मटेरियल टूटेगा तो उस टूटे हुए मटेरियल के अंदर पार्टिकल कितने ही अच्छे से अरेंज करें, लेकिन वो अपने आप को इस तरीके से अरेंज नहीं कर पाएंगे कि उनके बीच में खाली स्पेस ना हो। मतलब पार्टिकल खुद को अरेंज तो करेगा, लेकिन उनके बीच में कुछ ना कुछ एम्प्टी स्पेसेस रहेंगे। ये जो एम्प्टी स्पेसेस वाला मटेरियल है इसको हम बोलते हैं सॉइल। तो बेसिक डेफिनेशन क्या बोल सकते हो, सॉइल एक ऐसा मटेरियल है या मिट्टी एक ऐसी मटेरियल है जो कि बनी हुई है आपकी किससे, वेदरिंग से। किसके ऊपर वेदरिंग हुई, रॉक के ऊपर वेदरिंग हुई, और उसके कारण जो अनकंसोलिडेटेड मटेरियल, अनकंसोलिडेटेड मतलब कि उसमें सॉलिड भी है और उसमें एम्प्टी स्पेसेस भी है, ये जो अनकंसोलिडेटेड मटेरियल बना इसको हम बोलते हैं सॉइल। तो बहुत ही सिंपल डेफिनेशन, पत्थर जो है वो कंसोलिडेटेड है क्योंकि उसके अंदर पानी नहीं सोखे जाएगा, पानी को वो सोख नहीं पाएगा। सॉइल जो है पानी को सोख लेगी, मिट्टी पानी को सोख लेगी। रीजन क्या है, क्योंकि पत्थर जो है वो फुल्ली कंसोलिडेटेड है, मतलब उसमें खाली स्पेस नहीं है, लेकिन सॉइल के अंदर खाली स्पेस है, इसलिए इसको हमने बोल दिया unconsolidated material. So what is the meaning of the soil? Soil का मतलब ये है कि भाई it is defined as the unconsolidated material जिसके अंदर आपके पास सॉलिड भी है और एम्प्टी स्पेस जो कि बनी हुई है आपकी किसके कारण, because of the disintegration of the rock. और ये जो रॉक है इसके ऊपर डिसइंटीग्रेशन होने की दो एजेंसीज होती हैं। जैसे कि अभी मैं आपको बता रहा था कि दो एजेंसीज जनरली होती हैं, एक होती है केमिकल एजेंसीज और एक होती है आपकी फिजिकल एजेंसीज। अब जैसे मैंने आपको एक एग्जांपल दिया था कि पानी हो गया, हवा हो गया, तो ये डिसइंटीग्रेशन के जो एजेंट हैं कुछ होंगे पानी, हवा, एयर, इस तरीके से इनको बोल देते हैं फिजिकल, और जो इनके कैटेगरी में नहीं आ रहे हैं, जैसे कि मान लो उसमें फंगस लग गई है या उसके अंदर डिटोरिएशन हो रहा है या कुछ केमिकल चेंजेस के कारण वो डिटोरिएशन हो रहा है, तो उसको हम बोल देते हैं क्या, that is called the chemical disintegration, या यूं बोल सकते हो कि केमिकल वेदरिंग। सो सिंपल भाषा में समझ में आई कि भाई मिट्टी क्या है, मिट्टी बनती है पत्थर से। पत्थर जो है वो एक आपका सिंगल, ऐसा समझ लो कि सिंगल फेज डायग्राम है, या यूं समझ लो कि ये एक सिंगल एंटिटी है, इसके अंदर सिर्फ सॉलिड है, खाली स्पेस नहीं है। लेकिन सॉइल के अंदर दो एंटिटी है, एक तो सॉलिड है प्लस वो जो सॉलिड अरेंज हुए हैं वो थोड़े से दूर दूर अरेंज हुए हैं। क्यों अरेंज हुए हैं? बिकॉज ऑफ डिसइंटीग्रेशन के कारण।
नाउ अब एक छोटा सा पॉइंट आपको याद रखना है कि भाई जो सॉइल बनती है, जिस तरीके से सॉइल बनी है कि भाई वेदरिंग एजेंसी हुई उसके ऊपर या हवा ने उसको उड़ा के ले गई, राइट, इस पूरी की पूरी प्रोसेस को बोला जाता है that is called the pedogenesis. नाम याद रखना है आपको, जस्ट रिमेंबर दिस नेम, कि जो सॉइल जिस तरीके से बन रही है इस पर्टिकुलर टर्म को हम बोलते हैं that is called the pedogenesis, right. Now ये यहाँ पे मेंशन है कि भाई soil is formed due to the weathering of the rock, either it is occurs because of the physically और it may occur because of the chemically. मतलब वेदरिंग जो है या डिसइंटीग्रेशन जो है वो आपका किसके कारण हुआ है, दैट इज द केमिकली या फिजिकली। नाउ पॉइंट इज दैट कि कई बार अपन लोगों को ये समझ में नहीं आता कि भाई वेदरिंग, वेदरिंग और डिसइंटीग्रेशन में क्या डिफरेंस है। बेसिकली अगर मैं आपसे बोलूं कि भाई वेदरिंग क्या है और अगर मैं आपसे ये बोलूं कि भाई डिसइंटीग्रेशन या इरोजन क्या है, तो बहुत सिंपल सा डेफिनेशन है इसका अगर आपको मतलब समझने के लिए। जैसे मान लो आप एक ड्रिल मशीन लेते हो, अगर ड्रिल मशीन से अगर आपने किसी दीवार में होल कर रहे हो तो कुछ मटेरियल निकलेगा और कुछ मटेरियल निकलने के बाद नीचे गिरेगा पाउडरी फॉर्म में, तो जो मटेरियल गिरा है नीचे वहीं पे पड़ा है, इसको बोलते हैं वेदरिंग। बट अगर मान लो इसी को आप ब्रूम से या झाड़ू से इसको साफ कर दो, देन इसको हम बोल देते हैं इरोजन। बस ये डिफरेंस होता। तो अगर मटेरियल वहीं पे पड़ा है दैट इज वेदरिंग, अगर उसको साफ करके कहीं और ले गए then it is called the erosion. तो बहुत छोटा सा डिफरेंस है कि वेदरिंग एंड इरोजन। आप लोगों के लिए वेदरिंग और इरोजन आप सेम ही लेके चलो, कोई, अ, डिफरेंस आपको याद नहीं रखना है इसमें। जस्ट एक छोटा सा पॉइंट था तो वो मैंने आपको यहाँ पे बता दिया। तो ये तो बेसिक पॉइंट हुआ कि सॉइल होती क्या है। नाउ अब ये कुछ इसका फ्लो डायग्राम है, आप फ्लो डायग्राम के थ्रू चाहो तो इसको भी याद रख सकते हो कि भाई सॉइल की फॉर्मेशन किस किस कारण से होती है। तो मैंने बताया कि इसमें दो तरीके से हो सकती है, एक तो फिजिकल प्रोसेसेस इन्वॉल्व है। फिजिकल प्रोसेस में जैसे आपका क्या क्या हो सकता है, टेम्परेचर के कारण बन सकता है, चेंज, अ, मतलब जो आपका चेंज है किसके अंदर, बिकॉज ऑफ दी, अ, आइस के कारण या आपका एब्रेशन के कारण, उसके कारण हो सकता है। तो जो भी फिजिकल प्रोसेस है, फिजिकल प्रोसेस मतलब कि आपका टेम्परेचर इन्वॉल्व हो सकता है इसमें, आपका हाइड्रेशन इन्वॉल्व हो सकता है, राइट, इसमें पानी वगैरह हो सकता है। तो ये जो प्रोसेस है इनको बोलते हैं फिजिकल प्रोसेस। वहीं पे एक प्रोसेस होती है केमिकल प्रोसेस, जैसे कि इसमें कार्बोनेशन हो सकती है, हाइड्रेशन हो सकती है, ऑक्सीडेशन हो सकती है, या जो आप पानी में मिक्स कर देते हो पत्थर को और उसके कारण जो मडी कलर आ जाता है, इसको बोलते हैं सॉल्यूशन। तो दिस इज द सॉइल की formation either by the physical process और either by the chemical process. ठीक, जस्ट नेम अकेला याद रखना है और इसका एग्जाम्पल याद रखना है। नाउ मेन पॉइंट ये है कि अब आपकी जो सॉइल है, बेसिकली जो सॉइल है वो बनती कैसे है या उसकी जो सॉइल की फॉर्मेशन है वो किस प्रोसेस के थ्रू इन्वॉल्व होती है। तो इसको समझने के लिए अपन एक ब्लैंक स्लाइड ले लेते हैं, फिर इस वाली स्लाइड पे आएंगे। तो ऐड दी स्लाइड। सी, मान लो अगर आपको सॉइल की फॉर्मेशन समझनी है कि भाई ये बनी कैसे है, तो देखो जैसे मान लो ये आपके पास एक बड़ी सी चट्टान है। पहले तो आप इसको देख लो कि एक बड़ी सी चट्टान है और इस बड़ी सी चट्टान के ऊपर लेट अस सपोज से ये मान लो एक हिल है, this is we have the hill.
ये हमारे पास let us suppose से हिल है। अब इस हिल के ऊपर मान लो यहाँ पे वेदरिंग एजेंट अगर अपन लेके चले कि मान लो यहाँ पे हाई हीट है, हाई हीट है मतलब यहाँ पे क्या होगा, सूर्य की बहुत ज्यादा तेज रोशनी आ रही है फॉर एग्जाम्पल। तो यहाँ पे मान लो ये सन है हमारा, इस सन के कारण यहाँ पे हाई हीट इन्वॉल्व है। अब इस सन के कारण जब ये हीट इसके ऊपर आएगी, रेडिएशन इसके ऊपर आएगा, तो इसको हीट अप करेगा। और आप जानते हो कि because of किसी चीज का अगर गर्म हो रहा है, मतलब बाहरी सरफेस उसकी गर्म है और अंदर सरफेस उसकी ठंडी है, तो यहाँ पे टेम्परेचर डिफरेंस आएगा और इस टेम्परेचर डिफरेंस के कारण यहाँ पे क्या जनरेट हो जाएंगे, क्रैक आ जाएंगे। अब मान लो इस पे क्रैक डेवलप हुए और उसने मान लो इस तरीके से जो क्रैक के कारण जो फ्रेगमेंटेड पार्टिकल है वो यहाँ पे नीचे आ गए, तो ये मान लो यहाँ से क्रैक के कारण ये आपके टूट टूट के नीचे यहाँ पे डिपॉजिट हो गए। तो ये जो प्रोसेस है जिसमें कि आपका सबसे पहले जो एक हिल है उसमें से बड़े-बड़े जो पार्टिकल है वो छोटे मतलब टूट टूट के छोटे-छोटे फ्रेगमेंट्स में कन्वर्ट हो गए। इस प्रोसेस को मैंने नाम दिया let us suppose से that is called the weathering. क्यों, कौन सी वेदरिंग इन्वॉल्व है? यहाँ पे मैंने एग्जांपल लिया ना टेम्परेचर, तो आप बोल सकते हो कि फिजिकल वेदरिंग इन्वॉल्व है, ठीक है। अब ये भी हो सकता है कि यहाँ पे पानी गिर जाए, पानी के कारण यहाँ पे क्या होगा, रेन ड्रॉप्स तेजी, मतलब रेन ड्रॉप्स जो रहेंगे वो बहुत हाई स्पीड में लगेगी और इस पार्टिकल को एरोड करेगी, उसको भी हम बोल सकते हैं वेदरिंग, लेकिन वो किसके अंदर आ जाएगी, केमिकल वेदरिंग के अंदर आ जाएगी। नाउ ये जो मटेरियल यहाँ पे जमा हुआ है, अब टूटने के बाद मटेरियल दो तरीके से बिहेव कर सकता है, या तो यहीं रुक जाएगा या ये ट्रांसपोर्ट हो जाएगा आइदर बाय विंड के कारण, हवा इसको उड़ा के ले जाएगी, पानी इसको बहा के ले जाएगा, तुम उठा के इसको कहीं पे डिपॉजिट कर दो, ठीक है, ये एग्जाम्पल दिए है। तो कहने का मतलब जो यहाँ पे मटेरियल आया है वेदरिंग के बाद, इस मटेरियल का या तो यहीं पे रुक जाएगा, तो जो मटेरियल यहीं पे रुक गया इसको बोलते हैं रेसिडुअल, ऐसे ही मटेरियल को हम बोलते हैं रेसिडुअल। वहीं पे जो मटेरियल अगर किसी भी वेदरिंग एजेंट के कारण या एजेंट, एजेंट यहाँ पे कौन हो सकता है, ट्रांसपोर्टिंग एजेंट, मतलब इसको कैरी करने वाला कोई एजेंट होगा, हवा हो सकती है, पानी हो सकती है, so let us take it as the water हो सकता है, एयर हो सकती है। अगर ये इसको उठा के किसी दूसरी जगह पे डिपॉजिट कर दिया, अगर ये उठा के किसी दूसरी जगह पे डिपॉजिट कर दिया, इसको बोलते हैं ट्रांसपोर्टेटेड, ट्रांसपोर्टेड Soil। तो टूटने के बाद वहीं पे गिर गया रेसिडुअल, कहीं ट्रांसपोर्ट हो गया किसी एजेंट के कारण, तो इसको बोल देते हैं ट्रांसपोर्टेड Soil। तो सबसे पहली प्रोसेस क्या हुई Soil के ऊपर, Soil फॉर्मेशन के लिए रॉक के ऊपर क्या हुई, वेदरिंग, वेदरिंग के बाद फिर उसके ऊपर क्या हुआ, ट्रांसपोर्टेशन।
अब ट्रांसपोर्टेशन के बाद क्या होगा कि यहाँ पे कंटिन्यूअसली ट्रांसपोर्टेशन होते जाएगा, तो यहाँ पे भी आपका क्या होगा कि लेवल जो रहेगा, पार्टिकल्स इकट्ठे होते जाएँगे, तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, एक हम्प बन जाएगा। तो ये जो आपका राइज ऑफ लेवल हो रहा है इसको बोलते हैं अपहीवलिंग। तो राइज ऑफ द लेवल क्या होगा, that is called the upheaval. और अपहीवल होने के बाद ये क्या बिल्कुल वैसे ही बन गया हिल के जैसा, तो वापस से इसके ऊपर क्या हो जाएगी, वापस से वेदरिंग हो जाएगी, वापस से ट्रांसपोर्टेशन, अपहीवल, फिर वेदरिंग, अपहीवल, ट्रांसपोर्टेशन, इस तरीके से ये साइकिल जो है वो चलती रहेगी। तो इसी का सिंप्लीफाइड डायग्राम मैंने ये बताया है कि this is the weathering, first step, weathering के बाद ये ट्रांसपोर्ट हुई, this is the second step, उसके बाद इसका डिपोजिशन हुआ, पहले डिपॉजिट की गई वहां पे, डिपॉजिट के बाद देन अपहीवलिंग हो गई, एंड वापस से इसके ऊपर क्या हो गई, दैट इज द वेदरिंग हो गई। वेदरिंग, ट्रांसपोर्टेशन, डिपॉजिटिंग, अपहीवल, वापस से वेदरिंग, ट्रांसपोर्टेशन, डिपोजिशन, अपहीवलिंग, इस कंप्लीट साइकिल को ही हम बोलते हैं जो मैंने पीछे बताई थी आपको, that is the pedogenesis cycle, right. So this is the general cycle which is involved in the soil formation, that is called the pedogenesis cycle. This is called the pedogenesis cycle. इसी को हम बोलते हैं जनरली पीडियोजेनेसिस साइकिल, राइट। तो अभी तक आप लोगों को मैंने ये बताया कि भाई सॉइल क्या है, मिट्टी क्या है, बेसिकली रॉक से फ्रेगमेंटेड पार्टिकल वेदरिंग के कारण बनती है, जिस कारण से ये बन रही है, ऐसी साइकिल को बोला गया पेडोजेनेसिस साइकिल। सॉइल जो है वो एक अनकंसोलिडेटेड मटेरियल है जिसके अंदर एम्प्टी स्पेस है, खाली जगह है, जबकि रॉक के अंदर आपका एम्प्टी स्पेस नहीं होता। पानी के अंदर मिट्टी को डालोगे पानी सोख लेगी, पत्थर को पानी के अंदर डालोगे पत्थर पानी नहीं सोखेगा। जो नहीं सोख रहा है इसको बोल देते हैं प्रॉपर कंसोलिडेटेड मटेरियल, और जो पानी को सोख ले रहा है इसको बोल देते हैं अनकंसोलिडेटेड मटेरियल। सिंपल, इस साइकिल को बोला pedogenesis cycle. Now now on the basis of, अब इसी साइकिल के आधार पे कौन से कि भाई जो ट्रांसपोर्टिंग एजेंसी, बहुत सारी ट्रांसपोर्टिंग एजेंसी इन्वॉल्व हो सकती है। जैसे कि अगर अपन बात करें, एक सेकंड, अब ट्रांसपोर्टिंग एजेंसी जो है वो आपकी बहुत तरीके से हो सकती है, अलग-अलग तरीके से हो सकती हैं। जैसे अभी तो मैंने एग्जांपल दिया था आपके लिए कि विंड हो सकती है, एयर हो सकती है, आइस भी हो सकती है, लेक्स भी हो सकती है। तो ट्रांसपोर्टिंग एजेंसी अगर मैं आपको बताऊं कुछ एग्जाम्पल्स से, एग्जाम्पल <clears throat> जैसे एक एग्जाम्पल है रिवर, पानी बहा रहा है, रिवर बह रही है, अपने साथ डिपोजिशन लेके आएगी, फ्लड आती है, देखो आप बहुत सारा डिपॉजिट लेके आती है अपने साथ। तो एक एजेंसी हो सकती है यहाँ पे रिवर।
दूसरा हो सकती है कि जो एवलांचेज होते हैं, मतलब आइस ग्लेशियर पिघल के आते हैं जब नीचे, तो वो भी अपने साथ मिट्टी को लेके आते हैं, इसको हम बोल सकते हैं आइस एक यहाँ पे ट्रांसपोर्टिंग एजेंसी हो सकती है। एयर तो होगी ही होगी एक ट्रांसपोर्टिंग एजेंसी, ठीक है, रिवर हो गया, आइस हो गया, एयर हो गई। इसके अलावा आपका कहीं पे लेक की फॉर्मेशन हो जाए तो लेक भी एक प्रकार की आपकी क्या हो सकती है, ट्रांसपोर्टिंग एजेंसी हो सकती है। लेक है तो फिर सी भी हो सकता है यहाँ पे, तो सी भी एक ट्रांसपोर्टिंग एजेंसी। भाई लहरें आती हैं, टाइड्स आती हैं, तो अपने साथ सेडिमेंट को भी तो लेके आती हैं। कहाँ पे? आपके किनारों पे, शोर लाइन पे, जो आपकी समुद्र की लाइन है उसके पास जो मिट्टी जमी हुई है वो किस कारण से आ रही है? बिकॉज लहरें आ रही हैं और अपने साथ बहुत सारा सेडिमेंट लेके आ रही हैं। अब भाई वो सेडिमेंट कैसे बन गया? तो सेडिमेंट रिवर सी के अंदर ऐसे बनता है कि जो आपकी मछलियां रहती हैं या फिशेस रहती हैं, बड़ी फिशेस मर जाएंगी, उनकी जो हड्डियां हैं वो टूट टूट के पाउडरी फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएंगी और वही चीज आपकी डिपॉजिट हो जाती है कहाँ पे? आपके समुद्र के किनारे पे। तो ही तो आपको दिखता है उसमें व्हाइटिश कलर। तो क्यों बोन का कलर व्हाइट होता है, सो व्हाइटिश कलर आपको वो उसी के कारण दिखता है। सिमिलरली आपके उसमें और मरीन क्रिएचर्स वगैरह होते हैं, तो जिसके कारण वहां पे आपकी सॉइल इकट्ठी हो जाती है। तो एक सी भी यहाँ पे ट्रांसपोर्टिंग एजेंसी हो सकती है सॉइल के लिए, लेक भी हो सकता है यहाँ पे, रिवर भी हो सकती है, आइस भी हो सकती है। तो इन ट्रांसपोर्टिंग एजेंसी के आधार पे, जैसे रिवर हो गया, आइस हो गया, एयर हो गया, लेक हो गया, सी हो गया, तो ये होती है पांच टाइप की फिजिकल टाइप की सॉइल। क्यों? फिजिकली कोई ना कोई यहाँ पे इनको लेके, मतलब आपका जो सॉइल है, जो मिट्टी बनी हुई है, जिस रॉक से या जिस भी जगह से मिट्टी बन रही है, उसके केमिकल में कोई चेंज नहीं, बस वो एक जगह से दूसरी जगह पे आपका ट्रांसपोर्ट करा रहा है। तो ऐसी सॉइल के अंदर फिजिकल प्रॉपर्टी जहां पे बन रही है और जहां पे डिपॉजिट हो रही है वहां पे सेम है। तो ऐसी सॉइल को हम बोलते थे फिजिकल सॉइल या फिजिकल टाइप ऑफ सॉइल। वहीं पे जिनके अंदर कुछ चेंज आ जाए प्रॉपर्टीज में, मान लो कार्बो, कार्बन ज्यादा था तो कार्बन रिमूव हो गया, कोई दूसरा मटेरियल डिपॉजिट हो गया, तो अगर केमिकल प्रॉपर्टी में चेंज हुई तो ऐसी सॉइल को बोल देते हैं केमिकली प्रोसेस्ड सॉइल या केमिकली वेदर्ड सॉइल। तो पहले हम इन्हीं रिवर मतलब इन्हीं एजेंसी के आधार पे देखना, अब अलग-अलग टाइप की सॉइल मैं आपको यहीं पे बता रहा हूं। अगर मान लो आपकी बहती हुई रिवर सेडिमेंट को इकट्ठा कर रही है, जैसे आपका यूपी गंगेटिक प्लेन ले लो, आपका चाहे तो यमुना का जो प्लेन है, जो मतलब अपना अपर बारी दोआब रीजन है, सतलज रिवर का, ब्यास रिवर का, तो उसके कारण पहाड़ से बहुत सारा सेडिमेंट आता है और वो प्लेन्स में आके क्या हो जाता है, इकट्ठा हो जाता है। या सुंदरवन डेल्टा भी ले सकते हो आप कि आपके जो सुंदरवन डेल्टा है वहां पे भी जो ब्रह्मपुत्रा है या गंगा रिवर है उसकी स्पीड बहुत कम हो जाती है, तो अपने सेडिमेंट को डिपॉजिट कर देती है। तो जहां पे रिवर आपकी सॉइल के सेडिमेंट्स को डिपॉजिट कर रही है, ऐसी सॉइल को हम बोलते हैं alluvial soil. इसको हिंदी में बोलते हैं कचरी मिट्टी, कचहरी मिट्टी, का आधा चा छा और रामे बाड़ी की मात्रा री, कचहरी मिट्टी। तो कचहरी मिट्टी जो रहती है इसको बोलते हैं alluvial soil in English, और ये इसका जो ट्रांसपोर्टिंग एजेंसी है वो है आपकी रिवर।
तो रिवर अगर ट्रांसपोर्टिंग एजेंसी इन्वॉल्व है देन दैट ऐसी सॉइल को हम बोलेंगे क्या, alluvial soil. वहीं पे अगर मान लो आपका एवलांचेस है, मान लो अगर आपका एवलांचेस है, एवलांचेस मतलब आपका अगर मान लो बर्फ पिघल के आ रही है नीचे, तो अगर बर्फ पिघल के नीचे आ रही है तो अपने साथ मिट्टी को लेके आएगी। भाई बर्फ की जो स्नो कवर है वो किसी ना किसी के ऊपर तो, पहाड़ के ऊपर तो रखा होगा ना, और जब बर्फ नीचे फिसल के आएगी तो फ्रिक्शन लगेगा पहाड़ और बर्फ के बीच में, तो पहाड़ और बर्फ के बीच में जब फ्रिक्शन लगेगा तो उसके साथ पहाड़ के जो मटेरियल है उसको भी तो इरोड करेगा ना, तो वो वेदरिंग हो गई और ट्रांसपोर्ट करके ले जा रहा है एक जगह से दूसरी जगह, तो इसको क्या बोल दिया, ट्रांसपोर्टेड सॉइल। तो अगर आइस इन्वॉल्व है तो ऐसी सॉइल को बोलते हैं ग्लेशियल सॉइल। अभी आगे डेफिनेशन है, सारी चीजें बताऊंगा। तो अगर आइस यहाँ पे इन्वॉल्व है then that type of the soil को ग्लेशियल सॉइल बोलते हैं। सिमिलरली हवा जो है, आप देखते हो बवंडर मचते हैं या टोर्नेडोज आते हैं या साइक्लोन्स आते हैं, तो उसमें होता क्या है कि जो एयर रहती है एक बहुत तेजी से आपकी एयर मूव करेगी और एक जगह से दूसरी जगह पार्टिकल्स को लेके आएगी। एयर के द्वारा अगर कोई चीज ट्रांसपोर्ट हो रही है, इसको हम बोलते हैं aeoline soil, aeoline soil, ठीक। वहीं पे जो लेक के अंदर डिपॉजिट होती हैं या लेक वाटर के नीचे जो डिपॉजिट होती है, लेक एक प्रकार का आपका क्या है, एक बड़ी सी टंकी है जिसके अंदर पानी शांति से बैठा हुआ है। अब शांति से बैठा हुआ है तो लेक के बॉटम पे आप देखते हो ना गाद जम जाती है, हिंदी में इसको गाद बोलते हैं और अंग्रेजी में इसको बोलते हैं सिल्ट। तो वो जो सिल्टी नेचर की सॉइल है इसको बोलते हैं lacustrine soil. रीजन क्योंकि लेक वाटर यहाँ पे क्या हो गया, स्टेबल हो गया। वहीं पे अगर सी वाटर इन्वॉल्व है देन इसको बोलते हैं marine type of soil, marine type of soil. Now इसमें एक और रह गया है, एक लास्ट हो गया कि जैसे आपका ग्रेविटी भी तो यहाँ पे इन्वॉल्व है। मान लो अगर आप किसी हाई स्लोप से लोअर स्लोप पे आ रहे हो तो जो आपका मटेरियल है वो खुद के वेट के कारण भी तो मूव कर सकता है। जहां पे खुद का वेट इन्वॉल्व है ऐसे को हम बोलते हैं ग्रेविटी। तो ग्रेविटी के कारण जो सॉइल बनती है, ग्रेविटी एजेंसी जो है वो अगर उसको इन्वॉल्व कर रही है, वेट खुद इन्वॉल्व है मटेरियल का, इनके अलावा इनके अलावा ice, river, air, lake, sea के अलावा अगर खुद का वेट इन्वॉल्व है ट्रांसपोर्टेशन के लिए तो उसको हम बोलते हैं ग्रेविटी टाइप ऑफ सॉइल। और ग्रेविटी के टाइप के सॉइल को हम ग्रेविटी ना बोल के उसको हम colluvial soil बोल देते हैं, ठीक है। So these are the different types of the soil on the basis of transporting agency. Now see, these are the definitions. So अब एक एक करके हम इनकी डेफिनेशंस देखते हैं। जैसे on the basis of transportation मैंने बताया कि ट्रांसपोर्टेशन के आधार पे सबसे पहले हमारे पास होती है alluvial soil. क्या होती है alluvial soil? The soil which is deposited due to the running action of the water. Example चाहो तो रिवर गंगा याद रखो, तो रिवर गंगा के आसपास जो आपकी सॉइल मिलेगी ऐसी सॉइल को हम बोलते हैं alluvial soil. हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए चाहो तो आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हो, कचहरी, मिट्टी बोलते हैं इसको, कचहरी मिट्टी। अब मैं प्रोनाउंसिएशन प्रॉपर नहीं कर पा रहा हूं, आप चाहें तो इसकी, मैंने इसलिए इसकी हिंदी में इसकी वो लिख दी है, आप इसको रीड कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि भाई ये ट्रांसपोर्टेड सॉइल है और ट्रांसपोर्टिंग एजेंसी कौन सी इन्वॉल्व है, यहाँ पे पानी इन्वॉल्व है, that is the river water involve है। किस कैटेगरी में रखा है हमने, फिजिकली वेदर, फिजिकली, फिजिकली, क्योंकि इसमें प्रॉपर्टी में तो कोई चेंज आ नहीं रहा है, राइट, प्रॉपर्टी में कोई चेंज नहीं आ रहा है। नेक्स्ट, कहां पे पता, मतलब कहां पे मिलेगी, that is the river bank के अलॉन्ग, जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया कि रिवर गंगा आप याद रखोगे तो आपको alluvial soil में दिक्कत नहीं जाएगी। तो अगर मान लो आपसे पूछ लिया जाए कि भाई alluvial soil कहाँ पे मिलती है, तो आप रिवर गंगा याद रखो, तो बोलेंगे तो गंगा के बैंक के आसपास, हाँ सही बात है। फिजिकली ये प्रॉपर्टी में चेंज नहीं तो सही बात है, तो ये उसकी प्रॉपर्टीज हो गई। सेकंड जो आपको मैंने सॉइल बताई थी that is the lacustrine soil. Lacustrine basically कहाँ पे बनती है, this is basically the bottom of the lake. तो जहां पे भी आपका फ्रेश वाटर लेक्स है वहां पे जो आपकी सॉइल डिपॉजिटेड हुई है इसको हम बोल सकते हैं that is the lacustrine soil. वहीं पे आपकी marine soil क्या हो जाएगी, जहां पे सी वाटर इन्वॉल्व है, ऐसी सॉइल को हम बोलते हैं that is called the marine type of the soil. Next aeolian soil या सैंड ड्यून्स, तो वो सॉइल जो कि आपकी हवा के कारण डिपॉजिट हुई, तो जो विंड ब्लो सॉइल है या हवा के कारण पार्टिकल एक जगह से दूसरी जगह अगर आपके इकट्ठे हो गए, ऐसे सॉइल को हम बोलते हैं aeoline soil, या इसी को हम कई बार बोल देते हैं सैंड ड्यून। सैंड ड्यून्स का मतलब आप देखे होंगे रेत के टीले बोलते हैं इनको, रेत के टीले। तो जो रेत होती है ना, रेत, रेत के टीले, तो वो कैसे बनते हैं भाई, इकट्ठे होते जाते हैं और अंदर से क्या होते हैं, होलो होते हैं। तो रेत के टीले या सैंड ड्यून्स बोल सकते हो आप इसको। Next is the glacial soil. Glacial soil मैंने बताया कि यहाँ पे आपकी जो एजेंसी इन्वॉल्व है वो कौन सी है, that is the ice will be involve. आपको सिर्फ इसकी बेसिक की पॉइंट याद रखनी है, विंड, आइस, इसलिए मैंने पहले ही बता दिया। सिमिलरली अगर मान लो आपकी ग्रेविटी अगर इन्वॉल्व हो रही है ट्रांसपोर्टिंग एजेंसी में, देन इसको हम क्या बोलते हैं, that is the colluvial type of soil. Clear है? तो आइस हो सकता है, ग्रेविटी हो सकता है, विंड हो सकता है, लेक हो सकती है, सी वाटर इन्वॉल्व हो सकता है, या आपका रनिंग रिवर वाटर इन्वॉल्व हो सकता है। तो यही सारी चीजें मैंने आपको यहाँ पे बताई थी, तो उनकी ये सारी की सारी आपकी डेफिनेशंस ना। अब थोड़ा सा इसके अंदर और अपन आगे बढ़े, अब थोड़ा सा ये अपन ने बेसिकली किससे रिलेटेड किया कि भाई ट्रांसपोर्टिंग जो आप देख सकते हो। अब कुछ इनहेरेंट प्रॉपर्टीज भी, इनहेरेंट मतलब कि आपको कुछ चीजें मतलब विजुअलाइज करनी पड़ेंगी। अब जैसे अब इसमें कुछ और भी टाइप की सॉइल है, जैसे लोएस्ट सॉइल। पॉइंट ये है कि भाई पढ़ क्यों रहे हैं, अब इतना पढ़ा रहे हैं तो पढ़ क्यों रहे हैं, मेन ये है कि अगर आपको इनकी प्रॉपर्टी नहीं पता होंगी तो आपको आगे दिक्कत जाएगी, इसलिए इसको पढ़ना जरूरी है। ये आपके नॉलेज के लिए भी है और आपके एग्जामिनेशन के लिए भी है, एटलीस्ट इतना तो पता होना चाहिए कि कौन सी टाइप की कैसी सॉइल होती है। So now next one is the lowest type की सॉइल। अब लोएस्ट बेसिकली क्या होती है, आप सिंपली लोएस्ट सॉइल के लिए ऐसे याद रख सकते हो कि अगर आप ऐसी मतलब लोएस्ट को ऐसे याद रखो जैसे आपकी फॉर्म है, फॉर्म के ऊपर अगर आप पानी डालो या फॉर्म के ऊपर पानी नहीं भी डालो, फॉर्म के ऊपर आप खड़े होगे तो वो दब जाएगी और अलग हो जाओगे तो वो वापस से अपने ओरिजिनल शेप में आ जाएगी। तो ऐसी ही अगर मिट्टी का बिहेवियर हो जाए तो उस टाइप की सॉइल को बोलते हैं लोएस्ट टाइप ऑफ सॉइल। इसको चाहो तो आप डायरेक्टली याद रख सकते हो फॉर्मी सॉइल। तो लोएस्ट किस टाइप की सॉइल है? बेसिकली आपकी ये विंड ब्लो, मतलब हवा के कारण जो डिपॉजिट हो गया सिल्ट, और उस सिल्ट के ऊपर अगर आप पानी डालोगे तो सॉफ्ट हो जाएगी और पानी निकल जाएगा तो वो हार्ड हो जाएगी, जस्ट लाइक दी फॉर्म के जैसे बिहेव करेगी। So basically this is the wind blow silt है, विंड ब्लो सिल्ट है जिसके अंदर आपका कैल्शियम कंपाउंड पाया जाता है जो कि आपकी स्ट्रेंथ देगा, लेकिन पानी के मिलने के कारण वो कोलैप्सिबिलिटी या वो कंप्रेस हो जाएगा और पानी निकलने के बाद वो वापस से अपने ओरिजिनल शेप पे आ जाएगा। ऐसी टाइप की सॉइल को हम बोलते हैं that is called the lowest type of the soil. अब देखो next is the marl. Marl मतलब यहां से एम ए आर को देखो जरा, मरीन या मर्ल। तो मैंने अभी आपको बताया कि जो शोर लाइन होती है तो उसमें जैसे हड्डी है, मान लो फिश की हड्डी है वो डिके हो गई, या जो मरीन क्रिएचर्स हैं वो डिके कर गए, और उसके कारण जो बोन्स के अंदर आपका कैल्शियम होता है और वो बोन्स का जो कैल्शियम होगा और वो शोर लाइन पे इकट्ठा होते जाए तो आपको लगता नहीं है कि इसमें कैल्शियम कार्बोनेट होगा। तो वो सॉइल जो कि आपकी कैल्शियम कार्बोनेटेड रिच है, जो कि बनी हुई है मरीन क्रिएचर्स के डिकम्पोजिशन होने के बाद, ऐसी टाइप की सॉइल को बोलते हैं marl type of the soil. और ये बहुत ज्यादा पाउडरी टाइप की होती है। आप देखोगे जब शो, आप, अगर आप उधर पे जाओ किसी भी, अ, सी या किसी भी आप समुद्र के आसपास जाओ तो आपको बहुत पाउडरी व्हाइटिश कलर की सॉइल मिलती है। इस टाइप की सॉइल को हम बोलते हैं that is called the marl. Marl को याद रखने के लिए आप सिंपली याद रखो कि M A R that is the marine. तो क्या है कि फाइनली ग्रेन सॉइल है जो कि बनी हुई है किसके कारण, एक्वेटिक एनिमल और प्लांट्स की डिकम्पोजिशंस के कारण, which is forms due to the decompositions of the aquatic plants and animals की बोन्स के कारण जो सॉइल बनी जिसके अंदर क्या है, कैल्शियम कार्बोनेट। सीधी सी बात है कि भाई बोन्स है तो उसके अंदर कैल्शियम रिच होगा, तो वो सॉइल जो कि मरीन के मतलब सी वाटर के अंदर बनी हुई है जिसके अंदर डेड एंड डिकम्पोज्ड आपके एनिमल्स हैं एंड प्लांट्स हैं, उनके डिकम्पोजिशन के कारण जो सॉइल बनी, that type of the soil is the marl soil. Next one is the tuff soil. अब ये tuff soil क्या होती है, अब देखो वॉल्केनिक मतलब जो आपका ज्वालामुखी होता है, अगर आप सिंपल भाषा में देखो इसको, अगर मैं एक बेसिक पॉइंट बताऊं यहाँ पे तो पीछे वाली स्लाइड पे आ जाए तो जनरली आप देखते हैं कि एक ज्वालामुखी होती है दैट इज द वॉल्केनो। क्या होती है वॉल्केनो? तो नॉर्मली अगर आप देखोगे तो वॉल्केनो को आप इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हो, है ना। तो ये ऊपर जो बनी हुई है इसको बोलते हैं कोन ऑफ द वॉल्केनो, और यहां से क्या निकल रहा है, ये लावा निकल रहा है।
ठीक है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे लावा निकल रहा है। अब जरा इंडिया के अंदर देखना आपके कौन कौन से जो है वॉल्केनोस, तो दो आपके हैं, एक तो आपका बैरन आइलैंड है, याद रखेंगे बैरन आइलैंड जो है वो आपका एक active, Narcondam and Barren Island, एक आपका एक्टिव है जो कि इरप्ट होता है, 1992 में लास्ट टाइम इरप्ट हुआ था, उसके बाद इरप्ट नहीं हुआ, और एक होता है डॉर्मेंट जो कि कभी अब इरप्ट नहीं होते हैं। तो बेसिकली उसमें नहीं जाएंगे हम, बेसिक पॉइंट ये बता रहे हैं कि भाई वॉल्केनो क्या है, ज्वालामुखी क्या होता है। जो अर्थ के अंदर की हीट है, अगर वो अर्थ के अंदर की हीट कैसे भाई, जो आपके सॉलिड फॉर्म रहता है पत्थरों का, वो नीचे जाके क्या हो जाता है, बहुत हाई टेम्परेचर का मेल्ट हो जाएगा। अब अगर मान लो अर्थ के अंदर कहीं क्रैक आ जाए तो वो लावा जो है वो बाहर निकलने की कोशिश करेगा। अब ये जो लावा बाहर निकल रहा है, अब ये जब बाहर निकलेगा तब तो ये अभी आपका क्या रहेगा, बेसिकली लिक्विड फॉर्म में होगा, लेकिन लिक्विड के बाद जैसे ही ये आपके एयर के कॉन्टेक्ट में आएगा तो ये क्या हो जाएगा, सॉलिडिफाइड हो जाएगा। तो ये जो सॉलिडिफाइड, ये जो सॉलिडिफाइड यहां पे जमा हुआ आपका लावा है या आपका जो मैग्मा है, तो जो सॉलिडिफाइड लावा या मैग्मा जो आपकी यहां पे जम गया है, इसके कारण दो तरीके की सॉइल बनती है, एक होती है tuff soil और एक होती है आपकी that is the bentonite soil. तो tuff and bentonite these are the two different type of the soil जो कि आपकी बन रही है कहां से, because of volcanic eruptions के कारण। अब ध्यान रखेंगे इसमें कि अगर मान लो ये रेसिडुअल है, मतलब अगर वो वहीं पे रुक गई है तो ऐसी सॉइल को बोल दोगे बेंटोनाइट, और वहीं पे अगर वो ट्रांसपोर्टेड हो गई है तो उसको आप बोल दोगे क्या, that is the tuff soil. तो वॉल्केनिक ओरिजिन की जो सॉइल होती है इनको हम बोलते हैं क्या, that is the tuff soil. तो देखो यहाँ पे की वर्ड ये है कि आपको इसमें कीवर्ड याद रखना है कि भाई वॉल्केनोस के कारण, इजेक्शन ऑफ द वॉल्केनोस के कारण जो सॉइल आपकी ट्रांसपोर्ट होके, ट्रांसपोर्ट कौन कौन सा हो सकता है यहाँ पे इन्वॉल्व, हवा हो सकती है, पानी हो सकती है। तो अगर पानी और हवा के कारण या विंड के कारण अगर जो आपकी वॉल्केनिक के कारण जो सॉइल निकल रही है, वॉल्केनो निकला, वो कहीं जाके दूसरी जगह डिपॉजिट हो जाए, ऐसी सॉइल को बोलेंगे हम tuff soil. So basically it is the fine grain soil which is ejected from the volcano during its explosion and deposited by the wind, मतलब ट्रांसपोर्टेड फॉर्म है इसका, इसको बोलेंगे tuff soil. वहीं पे वो जहां पे रुक गया है, मतलब जो रेसिडुअल फॉर्म है, ऐसी सॉइल को हम बोल देते हैं that is called the bentonite soil. अब पॉइंट ये है कि भाई ये जो बेंटोनाइट सॉइल है ये वॉल्केनिक सॉइल ही है, लेकिन अब इसके अंदर कुछ और प्रॉपर्टीज है। आपने कभी देखी होगी black cotton soil. अब एक्चुअली black cotton soil यहाँ पे है हमारे पास, लेकिन जस्ट एक छोटा सा पॉइंट बता रहा हूँ क्योंकि ये दोनों आपस में इंटरलिंक्ड है, बेंटोनाइट और आपकी ब्लैक सॉइल। कभी भी देखोगे आप काली मिट्टी के अंदर पानी डालोगे तो वो एकदम फूल जाएगी, और जैसे ही पानी पूरा सूख जाएगा तो वो श्रिंक कर जाएगी, मतलब वो सिकुड़ जाएगी। तो काली मिट्टी के अंदर जब पानी डालते हो तो वो फूल जाती है, इसको बोलते हैं स्वेल आ गई, सूजन आ गई, बोलते हैं ना अपन, सूजन आ गई।
और जैसे ही उसमें से पानी निकल गया तो वो क्या हो जाएगी, सुकुड़ जाएगी। तो ये जो सुकुड़ना है इसको अंग्रेजी में बोलते हैं श्रिंकेज। श्रिंक कर गई, श्रिंक कर गई, सुकुड़ गई। और जो फूल गई तो उसको बोल दिया स्वेल हो गई। तो काली मिट्टी के अंदर ये प्रॉपर्टी होती है स्वेलिंग एंड श्रिंकेज की, पानी के जब कांटेक्ट में आएगी। अब अगर मान लो तुम्हारी मिट्टी पानी के कांटेक्ट में है, खूब फूल गई और जैसे ही पानी गया तो वो श्रिंक कर गई। फॉर एग्जाम्पल मान लो पानी गिर रहा है, बारिश हो रही है, तो तुम्हारे फाउंडेशन जो है वो पहले एक्सपेंड हो रहा है, तो तुम्हारा घर ऊपर उड़ गया, और जैसे ही तुम्हारा पानी गया तो फिर घर नीचे आ गया। तो इस तरीके का मूवमेंट आप अलाउ करोगे कभी घर के अंदर? नहीं करोगे। तो फिर हमें क्या करना है कि इसकी प्रॉपर्टीज देखनी पड़ेगी, तो उसी लिए हम ये प्रॉपर्टीज देख रहे हैं। तो black cotton soil के अंदर एक सिंपल सा प्रॉपर्टी होता है कि भाई जैसे ही ये मॉइस्चर कंटेंट के अंदर आएगी, ये अपने आप को क्या करेगी, स्वेलिंग एंड श्रिंकेज प्रॉपर्टी को शो करना शुरू करेगी। अब ये क्यों करती है? क्योंकि इसके अंदर एक छोटा सा मिनरल होता है, जो मिनरल है उसका नाम होता है मॉन्टमोरिलोनाइट। आप याद रखेंगे कि क्ले जो काली मिट्टी है उसके अंदर एक छोटा सा मिनरल होता है जो कि उसके स्वेलिंग एंड श्रिंकेज के लिए रिस्पॉन्सिबल है। Name of this mineral is called the montmorillonite. और ये जो मॉन्टमोरिलोनाइट है यही रिस्पॉन्सिबल है आपकी स्वेलिंग एंड श्रिंकेज के लिए। तो बेंटोनाइट आपकी वॉल्केनिक इरप्शन से मिली हुई सॉइल है रेसिडुअल फॉर्म में, और इसके अंदर ये क्ले मिनरल हाई परसेंटेज में पाया जाता है जिसका नाम होता है, this is called the montmorillonite. और मॉन्टमोरिलोनाइट के साथ साथ ये आपकी रेसिडुअल सॉइल है, किसकी? वॉल्केनिक ओरिजिन की। वॉल्केनिक ओरिजिन की जो रेसिडुअल सॉइल है जिसके अंदर हाई परसेंटेज ऑफ मॉन्टमोरिलोनाइट है, that type of the soil is the bentonite soil. तो बेंटोनाइट एक ऐसी सॉइल है जो कि वॉल्केनिक इरप्शन से बनी है, उसी जगह पे रुकी हुई सॉइल है, लेकिन इस सॉइल के अंदर हाई परसेंटेज मॉन्टमोरिलोनाइट होने के कारण खूब ज्यादा स्वेलिंग एंड श्रिंकेज को शो करती है। तो इसका हमारे लिए कोई काम नहीं है ना, हम इसके ऊपर कंस्ट्रक्शन भी नहीं कर पाएंगे, घर भी नहीं बना पाएंगे। तो इसको फिर यूज कहाँ पे करते हैं? तो इसको हम लुब्रिकेशन पर्पस के लिए यूज कर सकते हैं। जहां पे भी आपको ड्रिल वगैरह करनी है, मान लो अगर आपको सॉइल के अंदर या पत्थरों के अंदर गड्ढे करने हैं, अब क्यों करने गड्ढे, मान लो टनल बना रहे हो, सुरंग बना रहे हो, तो अब उसके अंदर आप मैकेनिकल इक्विपमेंट को लेकर जाओगे तो उसकी कटर टूट जाएगी। तो लुब्रिकेशन इफेक्ट के लिए हम यूज कर सकते हैं बेंटोनाइट। अब ऐसा थोड़ी ना है कि हम ऑयल यूज करेंगे या ग्रीस यूज करेंगे, क्यों कॉस्टली होते, तो कॉस्ट इफेक्टिव के लिए हम यूज कर लेते हैं इसका बेंटोनाइट की जो स्लरी रहती है उसको लगा देंगे, वो आपको लुब्रिकेशन दे देगा, उससे आप जो है वो ड्रिल कर सकते हो किसी भी रॉक्स के अंदर। तो ये कहानी है आपकी बेंटोनाइट की। नेक्स्ट इसी से मिलती जुलती है आपकी कौन सी, black cotton soil. भाई कॉटन क्यों बोलते हैं इसको? क्योंकि ये जो आपकी कॉटन, इसमें आपकी जो कॉटन क्रॉप है वो ग्रो कर सकते हो आप, ठीक है। और ब्लैक क्यों बोला गया? क्योंकि इसका कलर जो है वो ब्लैक है। तो ब्लैक कलर की काली मिट्टी, काली मिट्टी बोलते हैं ना, काली मिट्टी के ऊपर जो कॉटन ग्रो कर रहे हो इसको पूरा नाम बोल दिया कि black cotton soil. अब black cotton soil के अंदर हाईली प्रॉपर्टी क्या है, स्वेलिंग एंड श्रिंकेज की। रीजन मैंने आपको बताया क्योंकि इसके अंदर अगेन मॉन्टमोरिलोनाइट होती है।
और कहां से बनती है? जो कि आपकी बसाल्ट की रॉक है उसके एरोजन से ये बनती है। डिफरेंट टाइप के रॉक्स होते हैं आपके, इग्निशियस, मेटामॉर्फिक, आपके सेडिमेंट्री। इग्निशियस में एक टाइप का रॉक होता है जिसको बोलते हैं बसाल्ट। तो बसाल्ट के एरोजन से जो सॉइल बनी इसको बोल दिया हमने black cotton soil. तो black cotton soil वो सॉइल है जो कि आपकी बेसाल्ट रॉक से बनी हुई है। Highly swelling and shrinkage because of the montmorillonite, किसी काम की नहीं है कंस्ट्रक्शन के लिए, हाँ कॉटन की खेती के लिए ये काम की है। तो this is the black cotton soil. <clears throat> Next is the laterite soil. अब लेटराइट का मतलब क्या है? बेसिकली इसमें आपको एक छोटा सा पॉइंट समझना पड़ेगा कि लीचिंग, लीचिंग का मतलब क्या होता है। तो देखो, अगर मान लो आपका लीचिंग, सिंपल सी भाषा में अगर मैं बोलूं कि जैसे मान लो आपने कोई एक ऐसा मटेरियल लिया जिसके अंदर आपका, मान लो कोई भी एक ऐसा मटेरियल ले लिया जिसके अंदर कोई चीज घुलने वाली है पानी के अंदर, तो आप ऐसा समझ लो कि एक आयरन के ऊपर आपने नमक को बनाया, मतलब एक आयरन की रॉड बनाई जिसके अंदर आयरन और नमक बना के रखा। तो अब होगा क्या कि नमक जो रहेगा वो घुल जाएगा और आयरन जो रहेगा वो आपका बचा रहेगा। तो लीचिंग का मतलब क्या होता है कि लीचिंग का मतलब ये होता है कि एक ऐसा कंपाउंड जो वाटर के अंदर सॉल्युबल है वो उसमें घुलते जाएगा, तो जो रिमेनिंग कंपाउंड है उसकी परसेंटेज क्या होते जाएगी, बढ़ते जाएगी, क्योंकि वो एक्सपोज होते जाएगा। कहने का मतलब अगर मान लो 50% उसमें घुलने हुआ वाला मटेरियल है और 50% उसमें जो है वो आ, मतलब इनसॉल्युबल मटेरियल है, तो जो सॉल्युबल मटेरियल है वो तो पूरा खत्म हो गया, तो मैक्सिमम परसेंटेज किसका बचा, इनसॉल्युबल मटेरियल का। तो लीचिंग का मतलब ये होता है कि एक, एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें कि आपका क्या होगा कि एक मटेरियल क्या होते जाएगा, घुलते जाएगा और रिस्पेक्टिव दूसरे का कंपोनेंट बढ़ते जाएगा। ऐसी प्रोसेस को हम बोलते हैं लीचिंग। तो मतलब समझ में आया कि भाई लीचिंग का मतलब क्या है। अब लीचिंग अगर समझ में आ गया है तो फिर लेटराइट सॉइल समझ में आ जाएगी। होता क्या है कि इंडिया के अंदर जहां पे ह्यूमिड क्लाइमेट है, जहां पे आपकी ह्यूमिडिटी बहुत ज्यादा है, ह्यूमिडिटी अगर किसी रीजन में ज्यादा है, जहां पे मतलब ह्यूमिडिटी का मतलब क्या, पानी जो आपकी एयर है उसके अंदर मॉइस्चर ज्यादा है, तो ह्यूमिड क्लाइमेट में होता क्या है कि आपका जो सॉइल है उसके अंदर, अगर मैं टू बी मोर प्रिसाइज बात करूं तो जो आपका वेस्टर्न और मतलब ईस्टर्न घाट, मतलब जो उड़ीसा आंध्र प्रदेश वाला क्षेत्र है, या आप ले लो रांची वाला क्षेत्र भी ले सकते हो, झारखंड वाला भी क्षेत्र ले सकते हो, तो इसमें क्या है कि पूरा का पूरा ह्यूमिड क्लाइमेट है। अब इस ह्यूमिड क्लाइमेट के कारण होता क्या है कि यहाँ पे जो मटेरियल है सिलिका, तो सिलिका क्या होगा, पानी में घुलते जाएगा और आयरन का कंटेंट या एल्यूमिना का कंटेंट इसमें क्या होते जाएगा, सॉइल के अंदर बढ़ते जाएगा। अब आयरन का कलर होता है या पेरेंट कलर जो निकल के आता है वो होता है रेड। आप कोरोजन से याद रख सकते हो कि कोरोजन का कलर क्या होता है, रेड। तो जब ये इसका जो कलर रहेगा वो रेड कलर का हो जाएगा। तो जो रेड कलर की सॉइल है इसको बोलते हैं लेटराइट सॉइल। और इस लेटराइट सॉइल से आपके क्या बनते हैं, चीनी मिट्टी के बर्तन, या यूं बोल सकते हो आप मटका जो रहता है आपका अर्दन पॉट, वो इसी लेटराइट सॉइल से बनता है। So what is the type of the laterite? या लेटराइट का मतलब क्या है कि ये वो सॉइल है जो कि आपकी बनती है लीचिंग से। अब मैंने लीचिंग का मतलब बता दिया, इसमें क्या है कि एक आपका सिलिकॉन का जो कंपाउंड है वो घुलते जाएगा, लेकिन जो आपकी आयरन या एल्यूमिना का कंपाउंड है वो इनसॉल्युबल रहेगा, मतलब इसका कंसंट्रेशन जो है रिस्पेक्टिवली बढ़ते जाएगा। कहां पे पाई जाती है, हिली एरिया, जहां पे आपका ह्यूमिड टाइप का क्लाइमेट होता है, जैसे कि आपके ईस्टर्न घाट्स, तो वहां पे आपको लेटराइट सॉइल मिल जाएगी। और इस लेटराइट सॉइल का सबसे बड़ा यूज ये है कि इससे आप बना सकते हो आपके अर्दन पॉट्स। तो जो अर्दन पॉट्स रहते हैं वो आपकी इसी सॉइल से बनते हैं, मतलब मटका बोलते हैं इसको हिंदी में, तो ये लेटराइट सॉइल से ही बनाए जाते हैं, right. So this is the laterite soil. Next is the muck. अब, अब बाकी की सॉइल इनके मिक्सचर से, जैसे अब अगर मैं बात करूं मक, तो मक बेसिकली आपका क्या है, muck soil जो है, जैसे कि अगर मैं अब बात करूं यहाँ पे आपसे कि जो आपके वेटलैंड्स हैं, वेटलैंड्स मतलब क्या, जहां पे आपका पेड़ पौधे जो हैं वो आपके आ, पानी के अंदर आ गए या पानी के अंदर दब गए हैं, तो उनका क्या हो गया है, वो मर गए हैं, यूं समझ सकते हो आप। तो अगर ऐसी सॉइल है जिसके अंदर ऑर्गेनिक कंटेंट, भाई प्लांट्स हो गए, एनिमल्स हो गए, अगर वो दब जाए उनके अंदर ऑर्गेनिक कंटेंट है, तो अगर ऐसी सॉइल जिसके अंदर ऑर्गेनिक रिच है, मतलब जो ऑर्गेनिक कंटेंट ज्यादा, ऑर्गेनिक मैटर की खासियत ये है कि जैसे ये हवा के कांटेक्ट में आएगी ये खुद को क्या करेगी, इरोड करेगी या डिसइंटीग्रेट करेगी। तो अगर किसी सॉइल के अंदर ऑर्गेनिक मैटर ज्यादा है, इस टाइप की सॉइल को हम बोलते हैं that is the muck soil. तो सिंपल याद ही आप इसमें याद रख सकते हो कि जो ऑर्गेनिक कंटेंट वाली सॉइल है जो कि आपकी कहां पे पाई जा सकती है, रिवर के आजू बाजू, मतलब जो स्वैम्पी एरिया है या मार्शी एरिया है, वहां पे जो आपकी सॉइल मिलती है, इसको हम बोलते हैं highly rich organic soil called the muck soil, right. Next, what is the peat soil then? Peat is also the type of the organic soil. बस फर्क ये है कि मक के अंदर आपका एनिमल्स वगैरह भी हो सकता है, लेकिन अगर सिर्फ और सिर्फ वेजिटेटिव ऑर्गेनिक मैटर इन्वॉल्व है, डेवरीज इन्वॉल्व है, पेड़ों की टहनियां, बुशेस इन्वॉल्व है, तो उस टाइप की सॉइल को हम क्या बोलेंगे, that is called the peat soil. दोनों muck and peat both are the क्या, इन दोनों सॉइल को हम ऑर्गेनिक सॉइल ही बोलते हैं। लेकिन मक के अंदर आपका टोटल ऑर्गेनिक मैटर भी होगा, जैसे कि आपका बोन्स है, पेड़ पौधे हैं, प्लस कुछ इनऑर्गेनिक मैटर भी हो सकता है। लेकिन पीट के अंदर टोटली क्या होगा, वेजिटेटिव ऑर्गेनिक मैटर के कारण जो सॉइल बनेगी, इसको बोलेंगे peat soil. अब चूंकि ऑर्गेनिक मैटर इन्वॉल्व है, तो जैसे ही ये हवा या पानी के कांटेक्ट में आएगा, खुद को क्या कर लेगा, खत्म कर लेगा, और जब खत्म कर लेगा तो ये सॉइल क्या हो जाएगी, दबेगी। तो पीट और मक हाईली कैसी है, कंप्रेस्ड या कंप्रेसिबल टाइप की सॉइल। अब अगर इन दोनों का मिक्स है मक और पीट का, तो इसका नया नाम दे दिया, इसको बोल देते हैं क्यूमुलस टाइप की सॉइल। जनरली रिवर के साइड में आपको ये मिल जाएगी, क्योंकि रिवर के अंदर आपका क्या है, सिल्ट है, और अगल बगल क्या है, यहाँ पे ऑर्गेनिक मैटर है, लाइक पेड़ पौधे हैं, तो वो दबेंगे और उसके ऊपर ये इनऑर्गेनिक मैटर आ जाएगा। तो मक मिल गई, पीट मिल गई, दोनों का मिक्सर वाला जो सॉइल है इसको बोल देते हैं क्यूमुलस टाइप की सॉइल। देन अगली है, इसको बोलते हैं लोमी सॉइल। तो अगर आपका क्ले, क्ले मतलब जो आपकी चीनी मिट्टी है, चीनी मिट्टी, ठीक है, क्ले हो गई, रेत हो गई या गाद हो गई। तो अब ये सिल्ट कहां पे मिलेगी? सिल्ट मतलब आपका बहुत फाइन पार्टिकल्स, बहुत ही ज्यादा फाइन चिपचिपे टाइप के, इसको बोलते हैं सिल्ट, हिंदी में इसको गाद बोलते हैं। सैंड जो कि आप सभी लोगों ने देखी होगी रेत, और क्ले मतलब जो आप चाय पीते हो जिस बर्तन में, that is चीनी मिट्टी। तो क्ले, सैंड और सिल्ट का अगर मिक्स है तो इसको हम बोलेंगे लोमी सॉइल। क्ले, सैंड और सिल्ट का अभी मैंने आपको बेसिक डेफिनेशन बताया, लेकिन सॉइल में इनका हम पार्टिकल के बेसिस पर डिस्कशन करेंगे आगे वाले चैप्टर्स के अंदर, इसलिए जानबूझ के इनके बारे में मैंने अभी आपको जानकारी नहीं दी है। तो आगे चल के हम इनके बारे में पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे। पार्टिकल के आधार पे इनको डिवाइड किया जाता है। मतलब अभी अभी बता दे रहे हैं कि अगर मान लो किसी का साइज, किसी भी सॉइल के साइज ऑफ पार्टिकल अगर दो माइक्रोन से कम है, इसको बोलते हैं क्ले। अगर दो माइक्रोन से लेके पचहत्तर माइक्रोन के बीच में है तो इसको बोलते हैं सिल्ट। और अगर पचहत्तर माइक्रोन से लेके आपका 4.75 mm तक के बीच में है तो इसको बोलते हैं सैंड। और you know that कि वन माइक्रोन के अंदर कितना होता है, एक माइक्रोन में मतलब हजार micron will be equal to one mm, एक एम एम के अंदर हजार माइक्रोन होते हैं। तो इसको अगर आप चाहो तो एम एम में भी कन्वर्ट कर सकते हो। तो ये हो जाएगा zero point zero seven five M M और ये हो जाएगा zero point double zero two M M. तो अगर zero point double zero two M M से कम साइज के पार्टिकल है इसको बोल देंगे क्ले। Zero point double zero two से लेके अगर आपका zero point zero seven five M M तक के पार्टिकल, बहुत माइन्यूट पार्टिकल आप आइडेंटिफाई नहीं कर पाओगे। क्यों? वन एम एम का भी कितना वाला portion, that is a one by fourth portion, वो तो पॉइंट टू फाइव एम एम हुआ, उससे भी कम। और अगर zero point zero seven five M M से लेके अगर four point seven five M M के बीच में है, देन इसको बोलते हैं सैंड। ठीक है, तो ये पार्टिकल्स के बेसिस पे है, लेकिन अभी इसकी जरूरत नहीं है। तो अगर इनका मिक्सचर है तो इसको हम बोल देंगे that is called the loamy soil. Similarly आपके पास एक होती है gumbo soil. अब गम्बू बेसिकली क्या है, गम्बू की आपको सिंपली ये प्रॉपर्टीज याद रखनी है कि भाई ये आपकी ब्लैक कलर की ही सॉइल है, बस फर्क ये होता है कि इसके अंदर इसका जो नेचर है वो बहुत ज्यादा स्टिकी नेचर होता है, चिपचिपा होता है, आटे के जैसा होता है। तो उस टाइप की सॉइल को आप बोलते हो that is called the gumbo soil, जो कि बनती है आपकी चाहे फिजिकली हो सकता है वेदरिंग या आपका केमिकली वेदर्ड हो सकती है soil. So these are the different types of the soil कि आपको कौन कौन से टाइप की बेसिकली सॉइल्स आपको याद रखनी है। तो एक छोटा सा रिवीजन बता दे रहा हूं कि अपन ने कौन कौन सी बेसिक सॉइल याद रखनी है। तो आप चाहो तो इसको ऐसे याद रख सकते हो इस मैप के थ्रू, जस्ट वेट, इस मैप के थ्रू आप चाहो तो इसको याद रख सकते हो। एक सेकंड, ये हमारा इंडिया है, ठीक है, ना सी, सबसे पहले अगर आप देखोगे जो यहाँ पे आपको सॉइल मिल रही है, इसको हमने बोला क्या, यहाँ पे रनिंग वाटर है, this is called the alluvial soil. तो रनिंग वाटर अगर इन्वॉल्व है alluvial soil. अगर आपको मरीन यहाँ पे मिल रही है तो ये हो जाएगी आपकी कौन सी, marine soil. यहीं पे आपको और कौन सी मिल जाती थी, मर्ल टाइप की सॉइल। रिवर बैंक के आसपास आपको कौन कौन सी सॉइल मिल सकती है, रिवर बैंक के आसपास आपको यहाँ पे क्या मिल सकता है, पीट भी मिल सकता है, मक भी मिल सकता है, क्यूमलोज भी मिल सकती है, क्यूमलोज नहीं लिख रहा हूं। राजस्थान वाले एरिया में आपकी हवा ज्यादा चलती है तो यहाँ पे आपको पिंक सिटी है, तो यहाँ पे आपको कौन सी सॉइल मिल सकती है, सैंडी सॉइल। भाई रेगिस्तान यहीं पे है तो पिंक सिटी तो मतलब सैंड, या यहीं पे आपको सैंड ड्यून्स भी मिल सकती है, सैंड ड्यून्स। और ये किसके कारण बनती है, because of the air involve है, तो एओलियन सॉइल बोल सकते हो, सही बात है। नेक्स्ट पॉइंट अगर अपन यहाँ पे बात करें तो जो ये वाला रीजन है जो झारखंड वाला है, क्योंकि यहाँ पे ह्यूमिडिटी ज्यादा है, तो यहाँ पे आपको कौन सी सॉइल मिलेगी, that is the laterite type की सॉइल मिलेगी, ठीक है। सिमिलरली अगर आप ऊपर जाओ लेह लद्दाख तरफ तो यहाँ पे आइस है, तो यहाँ पे कौन सी सॉइल मिलेगी, ग्लेशियल सॉइल मिलेगी। और ग्लेशियल और एलुवियल के बीच में यहाँ पे वैलीज है, तो वैलीज के अंदर आपको कौन सी सॉइल मिलेगी, ग्रेविटी के कारण बड़े बड़े पत्थर मिलेंगे, उसको हम बोल देते हैं that is called the colluvial soil, colluvial soil. तो ये जस्ट बेसिकली आप इस तरीके से इसको याद रख सकते हो फिगर के फॉर्म, राइट। नाउ अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कुछ क्वेश्चंस की। तो जरा देखो एक एक क्वेश्चन देख लेते हैं इसके ऊपर। लेकेस्ट्राइन की जो सॉइल है या lacustrine soil है वो किस टाइप की सॉइल है, कौन सी ट्रांसपोर्टिंग एजेंसी इन्वॉल्व है। तो लेकेस्ट्राइन मतलब लेक, तो देख लो यहाँ पे कौन सा है, तो वो सॉइल जो कि आपकी बनी हुई है कहाँ पे, लेक डिपॉजिट्स पे, ऐसी सॉइल को हम क्या बोलते हैं, that is called the lacustrine soil. तो वो सॉइल जो कि आपकी लेक बेड्स पे डिपॉजिटेड है, ऐसी टाइप की सॉइल को हम बोलते हैं लेकेस्ट्राइन टाइप की सॉइल। वहीं पे अगर आपकी सी बेड पे जो सॉइल है इसको बोलेंगे मैरीन। वहीं पे अगर आपकी जो ग्लेशियर के कारण बनी है इसको बोल देंगे ग्लेशियर। और वहीं पे जो आपकी रिवर या स्ट्रीम के कारण जो सॉइल बनी है इसको बोल देंगे अलूवियल। तो इस डायग्राम से ये चारों आपके मैच कर रहे हैं, राइट। आगे इनका यूज भी है। नाउ क्वेश्चन नंबर टू देखो जरा कि consider the following statement in context with the aeolian soil. अब आपको एओलियन का मतलब क्या बताया मैंने, एओलियन मतलब यहाँ पे एयर इन्वॉल्व है, और एयर इन्वॉल्व है तो अभी मैंने आपको यहाँ पे एग्जाम्पल भी बताया कि जैसे आपका रेगिस्तान में है सैंड, सैंड ड्यून्स वगैरह, तो ये सारी चीजें। अब जरा पढ़ो यहाँ पे क्या लिखा है, पहला स्टेटमेंट कि भाई the soil having the low density as well as the low compressibility. Low density low compressibility का मतलब क्या है, अब जरा सैंड को देखो, क्या सैंड जो है वो लो डेंस है। सैंड के ऊपर क्या आप खड़े हो पाओगे? भाई सैंड तो बहुत ज्यादा कंप्रेसिबल होती है, तो कहने का मतलब ये तो बहुत ज्यादा कंप्रेसिबल है, तो ये पहला स्टेटमेंट गलत है। हाई कंप्रेसिबल होना चाहिए तो सही होता। क्या जो aeoline soil है वो विंड के कारण या एयर के कारण? सही बात है, ये तो सही बात है। क्या इस सॉइल के अंदर खूब सारा पानी सोखने की क्षमता है? बिल्कुल सही बात है। सैंड के अंदर पानी डालो तो पूरा का पूरा पानी सोख लेगी, तो लार्ज परमेबिलिटी है। तो दो और तीन सही है, तो इसमें कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है? बी ऑप्शन मैच कर रहा है, तो ये इसका करेक्ट आंसर है। इस तरीके के क्वेश्चन आपसे बेसिक बेसिक क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इसके बाद एक और क्वेश्चन देखो जरा, again it is the context with the aeolian soil के रिस्पेक्ट में ये, ये भी। अब क्या बोल रहा है कि aeoline soil के रिस्पेक्ट में ये चार तीन स्टेटमेंट दिए, अब आपको इसमें बताना है। पहला बोल रहा है कि पीट और मक जो है वो आपकी एक ऑर्गेनिक सॉइल है। अभी जस्ट मैंने आपको डिस्कस किया कि भाई पीट हो चाहे मक हो, ये दोनों आपके क्या है, ऑर्गेनिक ओरिजिन के हैं, ये तो सही स्टेटमेंट है। Peat is an inorganic while the muck is the organic soil. Just now मैंने आपको अभी बताया था कि जो मक है उसके अंदर कुछ ना कुछ आपका इनऑर्गेनिक कंटेंट आएगा, लेकिन पीट के अंदर हमेशा हाईली क्या होगा, वेजिटेटिव ऑर्गेनिक मैटर होगा, और यहाँ पे इसने इन्वर्स कर दिया है। तो पीट के साथ ये मैच करना चाहिए था और मक के साथ ये होता तो सही होता, तो ये तो गलत हो गया। तीसरा स्टेटमेंट ये बोल रहा है कि भाई इंड्यूरेटेड क्ले, इंड्यूरेटेड क्ले का मतलब होता है मटका, ठीक है। अब मटके को अगर आप हीट कर दो और उसके अंदर पानी डालो तो क्या फिर मटके के अंदर जो क्ले है वो स्वेलिंग श्रिंकेज बिहेवियर को शो करती है? नहीं करती है। तो कहने का मतलब indurated clay is a type of the clay which is not soften under the prolonged wetting, ये भी सही है। That is the correct answer, इसका one and three is the right answer हो जाएगा। तो मटका जो है बेसिकली वो क्ले सॉइल से ही बनता है, और इस क्ले सॉइल के बनने के कारण अगर आप इसको हीट कर दो तो उसके कारण फिर इसका बिहेवियर चेंज नहीं होता। सो राइट आंसर इसका जो है वो one and three is the right. Next last question, match the list one with list number two. तो जैसे अगर मैं यहाँ पे देखूं तो यहाँ पे देखो सबसे पहले लोएस, लोएस किसके कारण बनती है? Loess is the type of wind के कारण, कौन सा? सिल्ट। तो डिपॉजिटेड बाय विंड ये मैच कर रहा है तीसरे के साथ। पीट आपकी ऑर्गेनिक है, बताया था अभी, peat is the organic. Alluvial running water होना चाहिए, रिवर वाटर आ जाएगा। और मर्ल जो है वो आपकी मैरीन ओरिजिन वाली सॉइल है। तो यहाँ पे एक दो होना चाहिए और आगे आपका तीन चार होना चाहिए। तो तीन चार एक दो, देखो कौन सा दिख रहा है, तीन चार एक दो, मतलब option number D is the right answer. So this is the matching matrix type question. तो कहने का मतलब ये है कि इस पूरे के पूरे चैप्टर के अंदर हमने बेसिकली ये इसके प्रॉपर्टीज के बारे में देखा कि भाई कौन सी टाइप की सॉइल कैसी होती है, right. So I think this is all about the introduction portion of the soil. Now in the next, uh, जो आपका सेशन रहेगा उसमें हम बेसिक प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे सॉइल की, जो कि यूज में आएगी हमें। वॉइड रेशियो क्या है, यूनिट वेट्स क्या होते हैं, वाटर कंटेंट क्या होती है, पोरोसिटी क्या होती है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। So thanks for watching and we will meet in the next session. Thank you all.